दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा एक्सेल और वर्ड दोनों के लिए है। <clears throat> किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, हमारा ये एक्सेल के अंदर डेटा है, हम इसको वर्ड के अंदर कैसे लेके जाएँगे ये देखिए, आपको एक चीज़ बता दूँ। <clears throat> मैं इसको वर्ड में ले जा चुका हूँ। ये देखिए इधर सेम यही डेटा है, लेकिन इसमें अलग-अलग तरीका है दोनों का। ये देखिए जो, जो ये डेटा इधर है वही डेटा इधर है। ओके दोस्तों, लेकिन एक डिफरेंस है। यदि मैं एक्सेल के डेटा में कोई चेंजेस करता हूँ तो इधर वर्ड की डेटा में इस ऊपर वाली टेबल में तो कोई चेंजेस नहीं होगा, लेकिन नीचे वाली में ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। ये देखिए, एक मैं सैंपल करके बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए बेसिक सैलरी किसी की ये तीस हज़ार है, मैं इसको कर देता हूँ पचास हज़ार। ओके दोस्तों, अब आप इधर मैं वर्ड की फाइल पे जाके देखता हूं तो आप इस वाली टेबल में देखेंगे तीस हज़ार ही है, लेकिन इस वाली टेबल में देखिए पचास हज़ार हो गई। इसी तरह से इसके नीचे वाले की सैलरी बाईस हज़ार है, इसकी बाईस हज़ार है। यदि मैं इधर इस बाईस हज़ार को मैं बावन हज़ार कर देता हूँ, ये देखिए बावन हज़ार कर दिया मैंने, आप देख रहे होंगे। और अब इधर देखता हूँ तो ऊपर वाली सैलरी टेबल में तो वही बाईस हज़ार है, लेकिन नीचे वाली टेबल में बावन हज़ार हो गई। ये किस तरह से पॉसिबल है दोस्तों कि हम एक्सेल के डेटा को वर्ड के अंदर लेके चले जाएं और हम एक्सेल के डेटा में चेंजेज करें और वर्ड के डेटा में भी ऑटोमेटिक चेंजेज आ जाए। तो दोस्तों इसके लिए मैं ये देखिए मेरी एक कोई फाइल है, ये डेटा है, मैं इसमें से एक ये इस फाइल को बंद कर देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। और एक ये मैंने कंट्रोल एन करके एक नई फाइल ओपन कर ली है। ये मेरा वर्ड है और ये मेरा एक्सेल है। आप सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, जो डेटा आपको उधर लेकर जाना है उस डेटा को आप सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप इसको होम टैब पर यह copy ऑप्शन है, यहाँ copy ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, यानी डेटा को copy कर लेंगे। इसके बाद आप वर्ड वाले डॉक्यूमेंट में आएंगे। वर्ड वाले डॉक्यूमेंट में आने के बाद यहाँ ये paste ऑप्शन है, इस paste ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ये देखिए ये आपका डेटा आ गया, लेकिन बॉर्डर नहीं आई। बॉर्डर लाने के लिए आप क्या करेंगे, इस पूरे टेबल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हमारे पास पैराग्राफ के अंदर ये ऑप्शन होता है ऑल बॉर्डर, ऑल बॉर्डर। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा डेटा इधर आ गया है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है, यदि हम एक्सेल के डेटा को, पहले मैं इसको सेव कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने इसको डेस्कटॉप पे ये सेव कर दिया है। इसमें प्रॉब्लम ये है, यदि मैं अभी इस एक्सेल के डेटा में कोई चेंजेस करता हूँ तो इस वर्ड वाली में चेंजेस नहीं होगा। देखिए यहाँ ये बेसिक सैलरी तीस हज़ार है, यहाँ ये बेसिक सैलरी तीस हज़ार है। अब देखिए यदि मैं यहाँ पे तीस हज़ार को मैं कर देता हूँ पचास हज़ार, ये मैंने पचास हज़ार कर दिया, लेकिन आप क्या देखेंगे, इधर तो चेंजेस हुआ ही नहीं, जबकि मैंने आपसे कहा था। तो मैंने आपको ये बताया था कि एक तो ये नॉर्मल तरह का paste होता है, जिसमें कि हम यदि एक्सेल के data को सिर्फ एक बार copy paste कर लेते हैं तो जो data था वही रहेगा। अब आप चाहो कि data इस तरह से हो कि वो एक्सेल में चेंजेज हो तो इधर वर्ड की फाइल में भी चेंजेज हो जाए, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, हम इसको copy कर लेते हैं। यहाँ ये मैंने copy कर लिया और इधर आके हम इसको paste करते हैं, लेकिन हम paste नहीं करेंगे दोस्तों। यहाँ paste के ऊपर जाएंगे, यहाँ एक होता है paste special, paste special पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे paste special का जब डायलॉग बॉक्स हो आएगा, हम यहाँ paste link पे क्लिक करेंगे। paste link पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ से लेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट। क्या लेंगे? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट, और मैंने कर दिया ओके। तो देखिए दोस्तों, ये हमारी टेबल इधर आ गई, टेबल इधर आ गई। अब ये देखिए, अब हम उधर के data में चेंजेस करेंगे। यहाँ भी ये पचास हज़ार सैलरी है क्योंकि हमारी इस टेबल में पचास हज़ार सैलरी है। तो मैं अब इस पचास हज़ार को मैं कर देता हूँ पच्चीस हज़ार। ये मैंने पच्चीस हज़ार कर दिया। तो आप क्या देखेंगे, इधर वर्ड की फाइल में भी ऑटोमेटिक यहाँ देखिए पच्चीस हज़ार हो गया। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको paste और paste special में डिफरेंस बताया है, और paste special में भी paste link, यदि हम फाइल को paste link करके paste करते हैं तो paste special में paste link पे क्लिक करके करते हैं तो हमारा जो हम copy करके जो वर्ड की फाइल लेके आए हैं वो एक्सेल की फाइल से लिंक हो जाती है। और जब हम एक्सेल की फाइल में कोई चेंजेस करते हैं, देखिए इस नौ हज़ार को मैंने कर दिया यहाँ पे पंद्रह हज़ार, तो वह वह चेंजेस हमें वर्ड की फाइल में भी मिल जाता है। ये देखिए पंद्रह हज़ार। दोस्तों यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेकर आता रहूँगा। Okay, good bye.